इस सत्र में हम कोशिकाओं के बारे में अधिक विस्तार से जानकारी लेने वाले हैं। चलिए आरंभ करते हैं। कोशिका या अंग्रेजी में जिसे सेल कहते हैं, ये शब्द अब आपके लिए नया नहीं है। ये शब्द किसने खोजा और उसका अर्थ क्या है, क्या आप इस बात की खोज कर सकते हो? जीव विज्ञान की दृष्टि से आपको सेल अर्थात कोशिका की व्याख्या जरूर याद होगी। कोशिका सभी सजीवों की रचनात्मक और कार्यात्मक मूलगामी इकाई है। अब तक तो आपको ये वाक्य जबानी याद हो गया होगा, पर किस वाक्य का वास्तव में क्या अर्थ होता है, चलिए इस बात को अधिक गहनता से समझने की कोशिश करते हैं। जब भी हम किसी जीवित प्राणी या सजीव की ओर देखते हैं, जैसे हमारे रिश्तेदार, दोस्त, हमारे पालतू जानवर जैसे कुत्ता, बिल्ली, गाय, तोता, मछली या फिर छोटे कीड़े जैसे चींटियां, तितलियां, मच्छर, मक्खियां, मधुमक्खियां इत्यादि, या फिर हमारे आसपास जो पेड़ पौधे हैं, इन सभी को हम उनके रूप से अर्थात उनकी भौतिक शारीरिक रचना को देखकर पहचानते हैं। शारीरिक रूप से अलग-अलग सजीवों का शरीर भिन्न प्रकार का होता है। जैसे मानवों का शरीर कुत्तों, गाय या फिर गुलाब के पौधे या नारियल के पेड़ या आम के पेड़ से पूर्ण रूप से भिन्न है। भले ही इन सभी सजीवों के शरीर एक दूसरे से कितने भी भिन्न क्यों न हो, फिर भी एक बात है अवश्य जो इन सब में समान है। इन सब के शरीर कोशिकाओं द्वारा निर्माण किए गए हैं। अब प्रश्न यह है कि जब हम किसी सजीव को देखते हैं तब हम कोशिकाओं को क्यों नहीं देख सकते हैं? इसका कारण है कि कोशिका बहुत छोटी होती है। योग्य शब्दों में कहें तो वो अत्यंत सूक्ष्म होती है। इसका अर्थ होता है कि कोशिका आकार में बहुत छोटी होती है, जिन्हें सिर्फ आंखों से देखना संभव नहीं होता है। उन्हें देखने के लिए सूक्ष्मदर्शी की आवश्यकता होती है। अब आपका अगला प्रश्न होगा, इन सूक्ष्मदर्शी कोशिकाओं द्वारा सजीवों के उन अंगों का निर्माण होता है जो सहज दृश्य होते हैं, अर्थात जिन्हें हम सिर्फ आंखों से देख सकते हैं। भला ये किस प्रकार संभव है? चलिए इस प्रश्न का उत्तर प्राप्त करने हेतु हम विस्तार से एक उदाहरण समझते हैं। यदि हम मानवों की बात करें तो हम जानते हैं कि हम मानवों का शरीर अनेक भागों से और अवयवों से निर्माण हुआ है, जो मिलकर अवयवों की एक प्रणाली बनाते हैं। जब हम अपने पांव या फिर हाथों का गौर से निरीक्षण करते हैं तब पाते हैं कि ये विभिन्न प्रकार की हड्डियों से निर्माण हुए हैं। इसके साथ ही मांसपेशियां, कई प्रकार के संयोजी ऊतक, धमनियां, तंत्रिकाएं होती हैं और त्वचा ऊपर से इन सभी को ढकती है।
इसी प्रकार हमारे शरीर की आंतरिक संस्थाएँ भी होती हैं। उदाहरण के लिए हमारे पाचन संस्था। हम देख सकते हैं हमारा मुँह सारे दांतों के साथ, जीभ, जबड़े, अन्न नलिका, पेट, यकृत, पैनक्रियाज अर्थात अन्नाशय, छोटी और बड़ी आंतड़ियाँ और बहुत सारे अन्य अवयव और भाग मिलकर हमारी पाचन संस्था बनाते हैं। उसी प्रकार नाक, नथने, ग्रसनी, गला, सांस नली, ब्रोंचियोल, फेफड़े मिलकर हमारी श्वसन संस्था बनाते हैं। अभी तक हमने जिन अवयवों की बात की है, वे और अन्य सारे अवयव मूलतः ऊतकों द्वारा निर्माण होते हैं, जैसे संयोजी ऊतक, मांसपेशियों के ऊतक, नर्वस अर्थात तंत्रिका ऊतक, एपिथेलियल अर्थात उपकला ऊतक इत्यादि। ये सारे ऊतक कोशिकाओं के व्यवस्थित क्लस्टरिंग अर्थात गुच्छन और व्यवस्था द्वारा निर्मित होते हैं। इस प्रकार हम ये कह सकते हैं कि हमारे पूरे शरीर का निर्माण ही कोशिकाओं के द्वारा होता है। दूसरे पद्धति से कहें तो यदि हम हमारे शरीर से सारे अवयवों को और अंगों को निकालें और फिर उन सारे ऊतकों को भी अलग करना शुरू करें जिससे ये अवयव और अंग बनते हैं, और फिर यदि ऊतकों को विखंडित करना शुरू करें तो अंत में हमारे पास बहुत सारे लगभग ट्रिलियन से भी अधिक विभिन्न प्रकार की कोशिकाएँ रह जाएँगी। अब आपके मन में सवाल उठ रहा होगा कि क्या इन कोशिकाओं को विखंडित करना या फिर इनका विश्लेषण करना संभव है, और यदि हम ये कर पाएं तो हमें इससे क्या प्राप्त होगा? इसका उत्तर हाँ है। हम कोशिका को विखंडित कर सकते हैं और उससे हमें वे घटक प्राप्त होंगे जिनसे कोशिका का निर्माण होता है, जैसे कोशिका पटल, जिसे प्लाज्मा पटल भी कहते हैं, कोशिका द्रव्य और कोशिका के अन्य अंगक जैसे केंद्रक, रिक्तिका, गोल्गी पिंड, आंतर्द्रव्य जालिका, लयकालिका, तंतुकणिका, रिबोसोमेस आदि आदि। अब हमारा अगला प्रश्न होगा कि हम कोशिकाओं के इन घटकों को सजीव वस्तुओं और प्राणियों की मूलगामी रचनात्मक इकाई क्यों नहीं कहते हैं? इसका उत्तर काफी आसान है। क्या आप बता सकते हैं? हमें आशा है कि आपको सजीवों और निर्जीवों को अलग करने वाले गुणधर्म अवश्य याद होंगे। चलिए एक बार फिर जल्दी से इन्हें दोहराते हैं। सजीव निर्जीव। सजीव प्राणियों को जीने के लिए अन्न, हवा और पानी की आवश्यकता होती है। निर्जीवों को अन्न, हवा और पानी की आवश्यकता नहीं होती है। सजीव प्राणियों का विकास होता है, वे बढ़ते हैं। निर्जीवों का विकास नहीं होता है। सजीव प्राणी अपने आप चल फिर सकते हैं, निर्जीव हिल नहीं सकते हैं।
सजीव प्राणी संवेदनशील होते हैं और अपने आसपास घटने वाले परिवर्तन पर प्रतिक्रिया देते हैं। निर्जीव संवेदनशील नहीं होते हैं। आसपास घटने वाले परिवर्तन का उन पर कोई प्रभाव नहीं होता है। सजीवों में पुनर्निर्माण अर्थात प्रजनन की क्रिया होती है। निर्जीव पुनर्निर्माण अर्थात प्रजनन नहीं कर सकते हैं। सजीव सांस लेते हैं और खाए हुए अन्न से ऊर्जा निर्माण करते हैं। निर्जीव सांस नहीं लेते हैं। सजीव उत्सर्जन की क्रिया करते हैं। वे अपने शरीर से अपशिष्ट पदार्थों को बाहर निकालते हैं। निर्जीव उत्सर्जन की क्रिया नहीं करते हैं। सजीवों की एक निश्चित जीवन मर्यादा होती है, जिसके बाद वे खत्म हो जाते हैं, उनकी मृत्यु हो जाती है। निर्जीवों की कोई जीवन मर्यादा नहीं होती है। चलिए अब हम पुनः एक बार हमारे उसी प्रश्न के बारे में सोचते हैं कि हम कोशिकाओं को प्राणियों की मूलगामी रचनात्मक इकाई कहते हैं, पर कोशिका के इन घटकों को सजीव वस्तुओं और प्राणियों की मूलगामी रचनात्मक इकाई क्यों नहीं कहते हैं? वे घटक जिनसे कोशिका का निर्माण होता है, अर्थात कोशिका अंगक या फिर पटल या फिर कोशिका द्रव्य, ये सारे सजीवों की विशेषताएँ दिखाते हैं। उनमें भी सजीव प्राणियों के वे लक्षण दिखते हैं जिनका उल्लेख हमने अभी-अभी किया, जैसे पोषण प्राप्त करना, विकास, आसपास की घटने वाली घटनाओं पर प्रतिक्रिया देना और प्रजनन भी करते हैं। इन सारे घटकों को संकलित करके जब संगठित तरीके से रखा जाता है, तब उस संपूर्ण इकाई को कोशिका कहा जाता है। प्रकृति में घटित होने वाले परिवर्तन और जीवन के कुछ मूलगामी लक्षण कोशिका में दिखाई देते हैं। सारी कोशिकाओं को पोषण की आवश्यकता होती है। वे भी पोषक तत्वों का उपयोग ऊर्जा निर्माण के लिए और विकास के लिए करती हैं। वातावरण में होने वाले परिवर्तन पर कोशिकाएँ प्रतिक्रिया भी देती हैं और कोशिका विभाजन की प्रक्रिया से भी होकर गुजरती है। इसे कोशिका प्रजनन कहना अधिक उचित होगा, जिसके कारण वे अपनी जैसे अन्य कोशिकाओं का निर्माण करती है और कोशिकाओं की जीवन मर्यादा खत्म होने के उपरांत मृत भी होती है, वे खत्म हो जाती हैं। यही कारण है कि हम कोशिकाओं को न कि उसके घटकों को मौलिक या मूलभूत जीवित इकाई या फिर सजीवों की मूलगामी रचनात्मक इकाई कहते हैं। विद्यार्थी मित्रों, अब आप इस कथन का प्रथम अंश, जिसके अनुसार कोशिका सभी सजीवों की रचनात्मक और कार्यात्मक मूलभूत इकाई है, इसे अच्छी तरह से समझ गए होंगे। चलिए विद्यार्थी मित्रों, अब हम इस सत्र में आए मुद्दों का सारांश जान लेते हैं। हमने देखा कोशिका शब्द की व्याख्या जानी, कोशिका का आकार और कोशिका के घटकों को समझा, कोशिकाओं द्वारा निर्माण होने वाली जटिल शारीरिक प्रणालियों को जाना। यदि आपको इस संबंध में कोई भी प्रश्न हो तो आप इस सत्र दी गई जानकारी को पुनः एक बार सुनें और समझें। क्यों ना अब आप इन प्रश्नों के उत्तर देने की कोशिश करते हैं। जीवन का कोशिका सिद्धांत क्या है? यह सिद्धांत किसने निर्माण किया है? सूक्ष्मदर्शी को सर्वप्रथम किसने बनाया था?